गर्मा गर्म Vada pav. नाम सुनते ही मुँह में पानी आ रहा है ना? लॉकडाउन के कारण बहुत सारे लोग बाहर जाके Vada pav नहीं खा सकते, इसलिए आज हम देखने जा रहे हैं Vada pav की रेसिपी। बहुत ही इजी है ये घर पे बनाने के लिए। आज हम इसकी रेसिपी देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Home chefnamita आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम बहुत ही फेमस रेसिपी देखने जा रहे हैं और आप इजीली आप उसको बनाकर खा लीजिए घर पे। नम, ये देखिए यहाँ पे मैंने आलू लिए हुए, मैंने सात से आठ बड़े-बड़े आलू लिए। आलू को जितना आलू आ-, आपने लिया है उतने ही मात्रा में आपको पानी डालना है। एक ही लेवल पे वो दोनों आना चाहिए। और उसमें हम थोड़ा सा नमक डाल के इसको उबाल के ले लेंगे। इस कुकर की दो से तीन सीटियाँ ले लेंगे ताकि अपना आलू जो है बहुत ही सॉफ्ट बने। यहाँ पे मैंने लिया हुआ है लहसुन और अदरक लिया हुआ है और हरी मिर्च ली हुई है। इसे हमें मिक्सी में ग्राइंड करके लेना है। आप अगर कूट के ले सकते हो तो वो भी बहुत ही अच्छी बात है, उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आ, इस पे मैंने आप देख सकते हो बहुत ही दरदरा पीसा हुआ है। आ, आपको दरदरा ही पीसना है, बारीक पेस्ट नहीं करना है इसका। यहाँ पे देखिए मैंने रखा हुआ है ये आ, कुछ कड़ी पत्ता है और हरा धनिया है। हरा धनिया आप जितना ज़्यादा डालोगे उतना Vada pav का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पे मैंने बड़ा कढ़ाई लिया है, वो गर्म होने के बाद मैंने उसमें थोड़ा सा तेल डाला हुआ है। तेल डालने के बाद हम इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं पहले। आप ये देख लीजिए मैंने जो Vada pav बनाया हुआ है वो बहुत सारे लोगों के लिए बनाया है, आठ से नौ लोगों के लिए बनाया है। तो अ, मैंने क्वांटिटी उस हिसाब से लिया है, तो आप आपका क्वांटिटी उसमें एडजस्ट करके ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने कड़ी पत्ता डाल के मैं उसको भून रही हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं ऐसी ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ डालती रहती हूँ मेरे चैनल पे, जो कि आप इजीली आपके घर पे बनाकर खा सकते हो। इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा हल्दी डाला था तेल में, और जो भी हमने पीस के लिया है अदरक लहसुन और मिर्च, वो इसमें मैंने डाला है। इसको आपको तब तक भूनना है जब तक इसका कच्चा स्वाद निकल ना जाए, स्मेल उसमें कच्चा कच्चा आपको नहीं आना चाहिए। उसके बाद इसमें मैंने डाला हुआ है नमक। नमक आपको डालना है और इसके हिसाब से, आलू के हिसाब से। बस आप आलू हम भून के लेने वाले हैं तो आलू के हिसाब से आपको नमक डालना है, क्योंकि बेसन में हम नमक बेसन के हिसाब से उतना डालेंगे। प्लीज़ मैं बार-बार बता रही हूँ आपको कि क्वांटिटी के हिसाब से आप देखिए, आपका नमक और मिर्च एडजस्ट कीजिए, क्योंकि मैंने यहाँ पे आठ से नौ लोगों के लिए बनाया है।
उस हिसाब से आप आपका एडजस्ट कर लेना। यहाँ पे आपको ये बहुत पकाना नहीं है, बस आपको जो मसाला है वो आलू के साथ तो मिक्स हो जाए, इतना आपको इसको भून के ले लेना है। आप आलू देख सकते हो, मैंने पूरे प्रॉपर बॉईल किए हुए, प्रॉपर वो मैश हो गए, मैश करके आलू को अब हम यहाँ पे मसाले में भून के ले रहे। मैं मैं यूजुअली इसमें धनिया, साबुत धनिया जो रहता है वो भी थोड़ा कूट के डालती हूँ, पर आज मैंने वो डाला हुआ नहीं है। आप चाहे तो उसको कूट के डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने बेसन, नमक और हल्दी लिया हुआ है। आप चाहे तो थोड़ा सा सोडा, एक चुटकी भर सोडा आप इसमें डाल सकते हो। मैं यूजुअली सोडा भजिया में इसी में नहीं डालती हूँ, आप चाहे तो डाल सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने आलू को ऐसे ही गोल गोल करके उसको चपटा बना लिया है वड़ा बनाने के लिए, Vada pav का वड़ा जो रहता है वो बनाने के लिए आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने उसको ये किया है। थोड़ा सा प्रेस करते हुए आपको उसका ये करना है। आप कंसिस्टेंसी देख लीजिए, जो बेसन है वो कितना पतला होना चाहिए, इस तरीके का वो उतना पतला वो होना चाहिए। उसके बाद तेल मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया था, तो उसमें हम एक एक करके अपना आलू का वड़ा डालें देंगे। और ये बड़ी कढ़ाई है तो इसलिए मैंने ज़्यादा डाला हुआ है। यहाँ पे मैं गांव में आई हुई तो आ, मेरी बुआ बना रही है और मैं वीडियो निकाल रही हूँ। मैं काम करते करते वीडियो निकाल रही हूँ, तो आप देख सकते हो थोड़ा सा वीडियो हिल रहा है उसकी वजह से। और यहाँ पे जो है आलू को, सॉरी वड़ा को आपको पाँच से छः मिनट के लिए एक साइड से पहले तल के ले लेना है, फिर आपको उसका साइड चेंज करके उसको तल के ले सकते हैं। आपको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भूनना है। ये देखिए यहाँ पे कैसे थोड़ा सा ही ब्राउन हुआ है, गोल्डन कलर है वड़ा पे। और ऐसे एक एक करके मैंने पूरे तल के लिए हुए। और तल के होने के बाद इसी में हम इस मिर्च डालेंगे। अगर आपको लग रहा है मिर्च फूटने वाली है, आपको तो डर लगता है, तो आप मिर्च डालने के बाद तुरंत उसको किसी लीड के साथ कवर कर लीजिए। और ये तल के निकालने के बाद इसमें हम नमक डाल के थोड़ा सा उसको ये कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे नमक और मिर्च। और ये मिर्च Vada pav हम सर्व करने वाले हैं।